इस कारिक्रों की पुन्यार्जक हैं राजेश बीश्चाहा, टुडे ग्लोबल मुंबई, एरिस्टो बिल्डर्स एहमदबाद, सुनील वी महता एहमदबाद, टी एफसी रोड लेंक, एस वी कैरियर एहमदबाद जैजनेन दर्शको, मैं आयूशी गौर, आप सभी का स्वागत है जिन्वानी चेरल पर दर्शको, आज आपके समक्षडे कराएं हैं परम पुझे प्रग्याश्रमन सारस्वताचारे 108 शिरी देव नंदी जी महराज के आशिरवाद से वेदी प्रतिस्ठा, मूर्ती इस्थापना, एवं उनके ही परमशिष्य, परमपुझे, मुनी शिरी 108 आरश कीर्ती जी महराज के दीक्षा दिवस महुत्सव की भक्ती आनन्द से ओथ प्रोथ जड़कियां परमपुझे आरिका शिरी 105 सम्मेद शिखर्मती माताजी की प्रेणा से ये कारिक्रम गुजरात प्रांथ की धार्मिक नगरी देरोड इस्थित नैसर्गिक सौंदरे से पूर्ण शिरी देवपुरी अतिशय शेत्र में 16-18 फरवरी के मध्धे आयोजित किया गया इस कारिक्रम में जैन उपासकों ने भूगर्व से प्राप्त आलोकिक प्रतिमाओं को नूतन वेदी पर विराजमान करने के साथ ही गुरूवर का पांचवा सैयम दिवस मना कर जीवन का सर्वोत्तम को निलाब अर्जित किया तो आईए दर्शकों देखते हैं इस तरिदिवसिय कारिक्रम के प्रतम दिन के मनोहारी द्रश्य गुजरात राज्य के देरोल की पावन भूमी श्री देवपुरी अतिश्य शेत्र में 16-18 फरवरी के मध्य परंपूजे प्रग्या शमन सरस्वताचार एकसो आठ श्री देव नंदिनी जी महराज के परंप्रभावक शिष्य परंपूजे मुनी श्री एकसो आठ आठ आर् नैसर्गिक सौंदर से परिपूर्ण इस अतिश्य शेत्र में 16 फरवरी को सर्वप्रथम जैन उपासकोनी कारिक्रम को लेकर प्रभू से प्रातनागर भक्तिभाव से अभिशेक किया के प्रेह पूजन पंदन के उपरांत प्रभू को पालकी में विराच मान कर बेंड बाजों की मदुर्धवनियों के बीच घटी यात्रा की शुरुवात हुई गटी यात्रा की दोरान विभिन इस्थानों पर प्रतिक्षा कर रहे श्रधालू ने पालकी में विराच मान प्रभू की पूजार्च ना की तो वही गुरुवर की पात प्रक्षालन के साथ ही चरण कमलों पर पश्व अर्पित कर अपनी मनुकाम ना पूर्ण की गटी यात्रा की कारीक्रम इस्थार पर पहुँशने के बाद गुरुवर के सानिते एवं प्रतिष्ठा चारेजी के मंत्रों चारण के बीच सवभागी शाली परिवार ने मागली करियाएकर विधी पूर्वक धजारोहन किया धोजारोहन की पश्षाद पुन्य प्रतापी परिवार ने विधी पूर्वक फीता खोल कर कारीक्रम परिसर की प्रवेश मार्गो को प्रश्यस्त किया कारिक्रम परिसर में प्रवेश कर सौभागी शाली श्रेष्टियों ने परतिष्था चाली जी के निर्देशन में मंधप एवं वीधी शुद्धी की क्रियाएं कि तो वहीं सौभा के शाली श्रावक शेष्ठियों ने पांडुक्षिला पर विराजमान प्रभू का अभिशेक किया अभिशेक के बाद शांती पोण वातावरण में मंत्रोच चारण के बीच श्रावक शेष्ठियों ने प्रभू की शांते धारा कर विश्व कल्यार की भावना भाई बीच शेष्ष्टा है जिघ्व काय सथ्याए बुटा तलुश्व क्ष़ संगराय सत्य ग्यानाय सत्य धनेत बुणा मंढम्धब अरसियार का स्रावसरावक शेष्व मन्सनाई गाति करना संगाया हुआ है महसमागम शांतिधारा के पश्चात प्रतिष्ठाचारे जी ने जिने दृब भक्तों को विधी पूर्वक सकली करण की किरियाई कराई और श्वावक स्रेष्ठियों ने मंडल जी पर मागली करियाई करते हुए मंगल कलश इस्थापना इवं दीप जियोती प्रवाहित की करिकरम की अगली कड़ी में गुरुवर के सानित एवं प्रतिष्ठा चारे जी के निर्देशन में तीन लोग के नाथ को अरकि समर्पित किये संगीत बदुबाता वरण में अरकि समर्पन इवं मंडल जी पर श्रीफल आरपित करने के दोरान श्रावक श्रेष्ठिया प्रभु भक्ती में लेन हो गए प्रवाप divis के दूच्रेट स सुद्धी कमें मंडल जी पर श्रेष्ठिया बताते हुए विशेश जानकारी कुछ इस प्रकार्दी जो अपने बीच में गुरुवर विराजमान है गुरुवर आर्सकेती महाराजी इनका पाच्वा सहयम दिवस है और इस सहयम दिवस को मनाने के लिए हम सब ने बहुत अच्छे से प्रयास प्रयाजन किया है आपने इस गुरुवर का पात्रक्षालन किया इस बीच कारिक्रब में पधारे तारक महता का उल्टा चश्मा सीरियल के अयर का किरदार निभाने वाले प्रसिद्ध अभिनेता इवं अन्य अतितियों का स्वागत अभिनन्दन किया स्वागत अभिनन्दन के पश्चाथ विशिष्ट अतितियों ने दीप प्रचुलन कर गुरुवर एवं प्रभु के चित्र का नावरण किया चित्र अनावरण के पश्चाथ तारक महता के श्री अयर जी ने कारिक्रम में उपस्थित जनों को संबोधित भी किया मैं एक मनो कामना लेकर आया था आ रहा था कल रात तक मैं बहुत ही खूश था लेकिन सुबह जैसे ही हम लोग एरपोर्ट पहुचे मेरे साथ में भाई भाई सुर्जी जी भी मेरे साथ में मौजुद दे और हमको पता चला की फ्लाइट एक गंड़ा डिले है कि मैंने का आहार का टाइम निकल जाए आज तो भगवान से मेरी लड़ाई हो जाएगा अलुम नहीं कुछ ऐसा चमतकार हुआ बन में वो विश्वास था और सुर्जी जी गड़ी-गड़ी कहरे तो चिंता नहीं करो यार हम टाइम पर पहुच जाएंगे और हम लोग टाइम पर पहुच गए और वो काम मेरे आसे हो गया इसलिए गुर्दे बहुत बहुत नमने इस सबसबर किशोरियों ने सामोईक भक्ती मृत्ति की प्रस्तोती दी तो वहीं विश्ष्ट जनो एवं श्रावक्षेष्टियों का स्वागत अभिनंदन किया गया अगले क्रम में परंपूजिया जरिश्री 108 कुमदु नंदी जी महराज ने अपने प्रवजिनों में परंपूजिय मुनिश्री 108 आर्श किरती जी महराज के तप, त्याग और सयम पर प्रकाश डालते हुए मानव जीवन को सुखी बनाने के उपाई समझाए कुछी अबस्ता के अंदर इनके कोई पास कोई कमी नहीं थी और नहीं कोई घरीब नहीं थे भी मैंने देखी और उन्होंने जो है संयम धारन किया आज पांच मांदेव संयम महान भाओ पांच वर्ष हुए हैं इनका अलुव पचास साल के जैसा है बजाओ तालियों इनका अलुव इनका सास्त्र ग्यान हम जिसको 40 साल दिख्चलियों हो गए जो ऑम इन सास्तों को पर पढ़ते हैं करते हैं पूरा प्लठ करते हैं सकते हो इतनी को लेना पर की 40 साल होगा याद में हुंगा हमारी याद कर archae में साट साल के ओगाए प्रवचन के बाद सभाग इशारी श्रावक शेष्टियों ने गुरुवर का पात प्रक्षानन करने के साथ श्रीफल पुष्प आदियर्पित करते हुए आर्तिकर अपना जीवन धन्य किया हाँ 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 सब्सक्राइब अब गुरुवर को श्रीफल आदिसमर्पित करते हुए अगरुभक शेष्टियों गुरु भक्ति के सागर में गूते लगाने लगे इसी क्रम में सवभागिशाली परिवारों ने गुरुवरों को पिछी, कमंडल, जिन्वानी जी इवं शास्त्र आदी भेट कर आशिरवात प्राप्त किया अब समय था परंपूजी मुनीश्री 108 आरशिकिर्ती जी महराज के मुखारबिंद से होने वाली अम्रतवर्शा का गुरुवर ने जन्म मरण के सार को कुछ इस प्रकार समझाया कर पाया है जिन्ग जीवन में जोड़ा तो है लेकिन जोड़ करके जोड़नासीखाées जब तक जोड़ते रहेंगे जोड़ते रहेंगे तब तक दुनिया में कभी हमारे लिए कोई भी कहने 01 कि अच्छा इंसान था आज तक इतियास गवा है जिस जिसने संसार में जोड़ा है उसका नाम कोई नहीं लेता है लेकिन जोड़ करके जिसने जोड़ना सीखा है नाम इतियास में उसी का लिखा गया है और दुनिया का एक मेव ऐसा कोई धर्म है दुनिया का एक मेव कोई ऐसा उपदेश है जो हम सब को जोड़ने के साथ साथ छोड़ना सिखाता है प्रवचन के बाद संगीत मैवातावरण में सौभागि शाली श्रावक श्रेष्टियों ने मंगल तीपो से गुरुवरों की आरती कर मंगल भावना भाई सांदे बेला में सांस्कृतिक कारिकरम के अंतरगत किशोरियों एवं श्रेष्टियों ने भक्ति मृत्ति की प्रस्तोती देकर बातावरण भक्ति में कर दिया तो वही कलाकारों के लगुनाट के मंचन ने उपस्तित जनों को मंत्र मुग्ध कर दिया मुम्मी मेरे को जाना है मैं रामो काका से बात करती हूँ रामो काका जी सेठानी जी लल्ला को अपने साथ ले जाओ हाँ ठीक है सेठानी जी संभाल के लेकर जाना और संभाल के लेकर आना जी सेठानी जी दर्शको आज आपने गुजरात प्रान के दिरोल इस्थित अरावली परवत श्रंकला की गोध में नैसर्गिक सुंदर्रे के रिव प्रसिद शिरी देवपुरी अतिशा शेत्र में सोला से अठारा फर्वरी के मध्ये वेदी प्रतिस्था मूर्ती स्थापना एवं दीक्षा दिवस महुत्सव की मनोहारी जड़्यों का आनंद लिया इस कारिक्रम में जैन उपासकों ने परमपूजय मुनिश्री 108 आर्ष कीर्थी जी महराज का सईयम दिवस मनाकर अपना जी प्रिमाओं को नवीन वेदियों पर विराजमान कर धर्म की प्रभावना की आज के लिए बस इतना ही करपुनहा आपसे भेंट होगी इस कारिक्रम की अगली कड़ी के साथ तब तक के लिए आप देखते रहिए जिन्वानी चैनल जैजनेंद्र इस कारिक्रम की पन्याड चकते राजेश बीश्चाहा, टुडे ग्लोबल मुंबई, एरिस्टो बिल्डर्स एहमदबाद, सुनील वी महता एहमदबाद, टी एफसी रोड लेंक, एस वी कैरियर एहमदबाद